नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Roshan Sah Study Point पे। और आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास हमारा हिस्ट्री का जो चैप्टर नंबर थर्टीन है, जिसका नाम है महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन। तो इस चैप्टर के ऊपर मैं आप लोगों को पहले ही वीडियो, एक वीडियो प्रोवाइड करा चुका हूं, जिसमें आप लोगों को महात्मा गांधी का जो पूरा जीवन है, उनका जो जीवन का पूरा इतिहास है, वो समझा चुका हूं, मतलब जीवन परिचय आपको दे चुका हूं। ठीक है, आज के इस वीडियो में हम सबसे पहले टॉपिक को समझने वाले हैं, मतलब आज की इस वीडियो में हम हमारे चैप्टर के अंदर के जो टॉपिक है उसकी हम बात करेंगे, जिसमें स्वयं की उद्घोषणा करता एक नेता, एनसीईआरटी बुक में फर्स्ट टॉपिक है। उसके बाद हम असहयोग आंदोलन की भी बात करने वाले हैं। तो देखिए आठ नंबर पे भाई इस क्वेश्चन जो है इस चैप्टर से आता रहता है। आप अगर सीबीएसई बोर्ड के क्वेश्चन पेपर को उठा के देखेंगे तो आठ नंबर में क्वेश्चन हर साल लगभग महात्मा गांधी वाले चैप्टर से आता ही है। तीन नंबर में भी क्वेश्चन आ जाता है और मैप में भी क्वेश्चन दो तीन मैप में भी लोकेशन आपका इस चैप्टर से आ जाता है। तो चैप्टर कुल मिला के लगभग तेरह से लेके पंद्रह नंबर के बीच में आ सकता है इस चैप्टर से क्वेश्चन आपके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं महात्मा गांधी के बारे में। आपको जो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि इनका पूरा नाम है मोहनदास करमचंद गांधी और ये उन्नीस सौ पंद्रह में भारत आए थे विदेश से, है ना, मातृभूमि लौटे थे। काफ़ी दो दशक तक उन्होंने विदेश में समय बिताया, उसमें से ज़्यादातर समय जो है दक्षिण अफ्रीका में बिताया था, वकालत करने गए थे, है ना, वकील के रूप में गए थे वहाँ पे। लेकिन भारतीय समुदाय के एक प्रमुख नेता के रूप में उभर गए थे, क्योंकि उनके साथ भेदभाव वहाँ पे हो रहा था। और भी जो भारतीय लोग थे, एशियन मूल के लोग थे, है ना, या जो काले लोग थे, उनके साथ वहाँ पे भेदभाव होता था। तो वहाँ पे धीरे धीरे वो काफ़ी फेमस नेता बने। और एक इतिहासकार है जिनका नाम है चंद्रन देवनेसन, उनके अनुसार दक्षिण अफ्रीका ने ही महात्मा गांधी को महान बनाया, क्योंकि महात्मा गांधी ने अपना जो सत्याग्रह का जो मेन हथियार था उसका इस्तेमाल सबसे पहले दक्षिण अफ्रीका में ही किया था। आ रही बात समझ में आपको? सत्याग्रह मतलब क्या? सत्य के लिए आग्रह करना। अगर आपका लक्ष्य सत, बिल्कुल सच, मतलब सच्चाई पर आधारित है तो आप उसको पालेंगे, ठीक है। और इसमें क्या था कि किसी सत्याग्रह में किसी भी सरकार के खिलाफ कुछ भी करते थे तो अहिंसात्मक तरीके से करते थे, इसमें हिंसा नहीं होता था, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया, वहाँ के जो, वहाँ पे जो भेदभाव होता था धर्म के आधार पे, जाति के आधार पे, उन सभी चीज़ों के का विरोध उन्होंने किया, है ना। उन सब चीज़ों के खिलाफ उन्होंने एक अभियान चलाया, एक तरीके से हम ऐसे कह सकते हैं। तो वहाँ पे फेमस नेता के रूप में उभरे। उसके बाद जब पंद्रह में वापस आए, जब महात्मा गांधी पंद्रह में वापस आए तो भारत बहुत कुछ बदला हुआ था। जब वो अठारह सौ तिरानवे में वो दक्षिण अफ्रीका गए थे और पंद्रह में जब वापस आए तो काफ़ी कुछ यहाँ पे बदल चुका था। यहाँ पे भारत वैसे गुलाम ही था, किसका, अंग्रेजों का गुलाम था, लेकिन यहाँ पे देखा जाता है कि भारत राजनीतिक रूप से काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुका था, ठीक है। भारत में कांग्रेस की अनेक शाखाएं खोली जा रही थी अलग अलग जगह पे। इस समय भारत में स्वदेशी आंदोलन चलाया जा रहा था। स्वदेशी आंदोलन में क्या है कि भाई हमारे देसी वस्तुओं का इस्तेमाल को, को महत्व दिया गया, विदेशी वस्तुओं का त्याग, है ना। ये स्वदेशी आंदोलन है जिसमें हम तीन नेताओं की हम बात करें, जैसे कि महाराष्ट्र के आपके बाल गंगाधर तिलक थे, बंगाल के बिपिन चंद्र पाल थे, पंजाब से लाला लाजपत राय, है ना। इन तीनों को हम लाल, बाल और पाल के रूप में जानते थे। तो ये सभी नेता क्या थे, लड़ाकू विरोध का समर्थन करते थे, मतलब कि हम लड़के क्या कर सकते हैं, आज़ादी छीन सकते हैं, ऐसा मानते थे। दूसरी तरफ कुछ उदारवादी नेता थे, जैसे कि हम एक तरीके से महात्मा गांधी के जो गुरु हैं जिनका नाम है गोपाल कृष्ण गोखले, है ना, मोहम्मद अली जिन्ना हो गए, ये सब उदारवादी नेता के रूप में फेमस थे। वो कहते थे कि हमें लगातार प्रयास करते रहना चाहिए, शांतिपूर्वक प्रयास के एक तरीके से महत्व दिया करते थे वो, और बाद में हमारे गांधी जी भी इसी रणनीति को अपनाएंगे। तो गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी जी के गुरु है। उन्होंने बोला कि जब वो भारत आए तो भारत आने के बाद महात्मा गांधी को सलाह दिया कि वो क्या करे, पूरे भारत का भ्रमण करे, है ना, भारत के लोगों को लोगों के बारे में जानकारी प्राप्त करे। तो महात्मा गांधी ने एक साल तक भारत का भ्रमण किया। उसके बाद महात्मा गांधी की भारत में जो सबसे महत्वपूर्ण उपस्थिति हुई वो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में हुई 1916 में, है ना। तो बीएचयू का जब उद्घाटन समारोह हो रहा था तो वहाँ पे महात्मा गांधी को आमंत्रित किया गया था। वो इसलिए आमंत्रित नहीं किए गए थे कि वो भारत के एक नेता के रूप में उभर रहे हैं, बल्कि उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में जो काम किया था उस वजह से इनको बुलाया गया था। तो यहाँ पे जितने भी सज्जन लोग बोलने आए, उन्होंने ज़्यादातर जो लोग थे वो सूट बूट में थे, है ना, विदेशी वस्तु मतलब जो विदेशी कपड़े हैं उसको धारण कर रखा था। और यहाँ पे ज़्यादातर जो अमीर लोग हैं, है ना, उनको आमंत्रित किया गया था, उनको इनवाइट किया गया था। हज़ारों की संख्या में जो हमारे गरीब किसान थे, मजदूर थे, उनमें से किसी को इनवाइट नहीं किया गया। तो महात्मा गांधी को जब बोलने की बारी आई, महात्मा गांधी ने जब बोला तो उन्होंने बोला कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का जो उद्घाटन, जो मतलब इस, जो इस, इसकी स्थापना है वो निश्चित रूप से शानदार है, लेकिन यहाँ पे जो धनी लोग हैं, है ना, सबे सजे सबरे जो भद्रजन लोग हैं, उनकी उपस्थिति और लाखों गरीबों और भारतीय जो लोग हैं, है ना, उनकी अनुपस्थिति है, इस कारण उन्होंने चिंता व्यक्त की, व्यक्त किया उन्होंने। महात्मा गांधी ने जोर देकर कहा कि भारत के लिए मुक्ति तब तक संभव नहीं है जब तक कि हम अपने आप को इन अलंकरणों से मुक्त ना कर दें और अपने पूरे जीवन को अपने देश के लिए समर्पित ना कर दें। उन्होंने बोला कि हम आज़ाद तभी हो सकते हैं जब वो किसानों को उनकी उपज का पूरा हिस्सा उनको दिला दे, मजदूरों को उनकी मजदूरी का पूरा हिस्सा उनको दिला दे। मतलब कि, कि आ, किसानों को, मजदूरों को बहुत महत्व देते थे। उनका मानना यह था कि ना हम वकीलों के माध्यम से, ना डॉक्टर के माध्यम से, ना जमींदार के माध्यम से, इनके माध्यम से हमें आज़ादी नहीं मिलेगी। आज़ादी मिलेगी तो किसानों के माध्यम से, मजदूरों के माध्यम से। तो इस तरीके से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में उनकी पहली उपस्थिति हुई थी। अब देखो, उन्होंने जो बात किसानों को महत्व देने की बात कही, तो ऐसा ये घटना घटता है, घटता है उन्नीस सौ सोलह में ही क्या होता है कि बिहार के चंपारण से कुछ किसान महात्मा गांधी के पास आते हैं और वो कहते हैं कि भाई जो वहाँ पे अंग्रेज लोग हैं उनसे क्या करवा रहे हैं, जबरदस्ती नील की खेती करवा रहे हैं। तो अगले साल क्या होता है, 1917 में महात्मा गांधी ने चंपारण सत्याग्रह चलाया, जो कि भारत में चलाए जाने वाला पहला सत्याग्रह है।
है ना। चंपारण सत्याग्रह नील की खेती के खिलाफ चलाया गया था। उसके बाद 1918 में महात्मा गांधी अपने अपने जो उनका जो गृह राज्य है गुजरात, वहाँ पे दो अभियानों में जुड़े रहे। पहले तो भाई अहमदाबाद की हम बात करें तो अहमदाबाद में क्या था कि जो कपड़ा मिल में काम करने वाले जो श्रमिक थे उनके लिए बेहतर स्थिति की मांग की थी, यह अहमदाबाद सत्याग्रह है। उसके बाद खेड़ा सत्याग्रह की बात करें तो किसानों का फसल चौपट हो गया था, तो खेड़ा के जो किसान थे या फिर जो भी किसान थे भारत के, उनके लिए लगान माफ़ करने की मांग की थी अंग्रेजों से। तो इस तरीके से छोटे छोटे अभियान कह सकते हैं इनको। बाद बाद में क्या होगा कि अब एक राष्ट्रव्यापी अभियान चलाया जाएगा जो कि असहयोग आंदोलन होगा। अभी हम आगे असहयोग आंदोलन के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं असहयोग आंदोलन के बारे में। देखिए, महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया पहला जो राष्ट्रव्यापी आंदोलन था जो कि पूरे मतलब भारत में चलाया गया था, उसको हम असहयोग आंदोलन के नाम से जानते हैं। अब असहयोग आंदोलन है क्या? तो असहयोग का मतलब क्या होता है? किसी का सहयोग ना करना, है ना, किसी के काम में योगदान ना करना ही असहयोग कहलाएगा। तो यह आंदोलन 1920 में चलाया गया था और इसके माध्यम से महात्मा गांधी ने लोगों से अपील की थी कि हमें अंग्रेजों के किसी भी कामकाज में सहयोग नहीं देना, क्योंकि ब्रिटिश राज भारत में तभी चल पा रहा है जब तक कि हम उनके काम में सहयोग कर रहे हैं। अगर किसान खेती करना बंद कर दे, मजदूर मजदूरी करना बंद कर दे, वकील वकालत करना बंद कर दे, जो शिक्षक है वो पढ़ाना बंद कर दे, तो क्या अंग्रेज भारत में रह पाएंगे? अंग्रेज का, अंग्रेजों का कोई कामकाज हो, हो ही नहीं पाएगा यहाँ पे, तो अपने आप भारत छोड़ के भाग जाएंगे। ऐसा महात्मा गांधी ने कहा था। और महात्मा गांधी ने यह भी कह दिया था कि दो वर्ष तक अगर ये असहयोग आंदोलन चलता है तो भारत आज़ाद हो जाएगा। तो इस आंदोलन को चलाने के पीछे पहला कारण था रॉलेट एक्ट। ये 1918 के आसपास लागू किया गया, मतलब प्रथम विश्व युद्ध के बाद लागू किया गया था। और इस एक्ट के अंतर्गत या इस कानून के अंतर्गत ऐसा था कि किसी व्यक्ति के ऊपर मतलब बिना कोई जांच पड़ताल किए उसको कारावास में डाल दिया जाता था और प्रेस पे भी प्रतिबंध लगा दिया गया था। ठीक है, तो ये रॉलेट एक्ट हो गया। इसके अलावा दूसरा कारण था कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान पंजाब के बहुत सारे लोगों ने क्या किया था, जो अंग्रेज है उनका सपोर्ट किया था, अंग्रेजों का साथ दिया। लेकिन और युद्ध के बाद वो कोशिश कर रहे थे, वो मतलब एक तरीके से मांग कर रहे थे कि भाई जो अंग्रेज लोग हैं उनको इनाम देंगे, है ना। लेकिन इनाम के बदले उनको क्या मिला, रॉलेट एक्ट मिला। रॉलेट एक्ट लागू करके बहुत सारे लोगों को जेल में डाला जाने लग गया। तीसरा कारण था जलियांवाला बाग हत्याकांड। आपको पता है कि भाई जलियांवाला बाग में क्या वहाँ पे बैसाखी का त्यौहार मनाने के लिए बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए थे, लेकिन जनरल डायर वहाँ पे पहुँचता है। जनरल डायर को किसी ने ये सूचना दी थी कि वहाँ पे लोग विद्रोह करने के लिए या कोई आंदोलन करने के लिए इकट्ठे हुए हैं, और वो वहाँ पे जाता है और अंधाधुंध फायरिंग करवा देता है, जिसमें 400 से भी ज़्यादा लोग मारे जाते हैं। बहुत सारी जो महिलाएं हैं वो अपना जान बचाने के लिए कुएं में कूद जाती है, पुरुष कुएं में कूद जाते हैं।
ठीक है, आप लोगों ने इसके बारे में दसवीं क्लास में ही पढ़ा है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड एक मेन रीजन था असहयोग आंदोलन को चलाने का। एक और कारण बता सकते हैं, गांधी जी की गिरफ्तारी। गांधी जी पंजाब जा रहे थे, पंजाब जाते समय उनको बिना मतलब के क्या किया गया, पकड़ के जेल में डाल दिया, क्योंकि रॉलेट एक्ट लागू था तो जाहिर सी बात है, और अंग्रेज़ों को थोड़ा मतलब शक था कि भाई हाँ ये कुछ तहलका मचाने की कोशिश कर रहे हैं या फिर कुछ गड़बड़ करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इस कारणवश उनको जेल में डाल दिया गया। तो ये चार कारण थे असहयोग आंदोलन को चलाए जाने का। यहाँ पे हमारे को खिलाफत आंदोलन के बारे में भी समझना होगा, क्योंकि आगे असहयोग आंदोलन को खिलाफत आंदोलन के साथ मिलाया जाएगा। तो आप मतलब आप बॉक्स में वैसे खिलाफत आंदोलन के बारे में आपके बुक में बता रखा है, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि भाई खिलाफत आंदोलन मुसलमानों का एक आंदोलन था। इस आंदोलन की शुरुआत मोहम्मद अली और शौकत अली के द्वारा की गई थी, और इसका मेन पर्पस था जो तुर्की के जो खलीफा थे उनके पद को दोबारा से स्थापित करना। ठीक है, क्योंकि खलीफा को भाई माना जाता है, पूरी इस्लामी दुनिया में खलीफा को मानते हैं, लेकिन खलीफा के पद को वहाँ पे क्या कर दिया गया था, ख़त्म कर दिया गया था इस समय में। तो इसलिए खलीफा के पद को दोबारा से स्थापित करने के लिए खिलाफत आंदोलन चलाया था। और महात्मा गांधी ने क्या किया, खिलाफत आंदोलन को असहयोग आंदोलन के साथ मिला दिया। इसके पीछे का मेन कारण क्या था, तो वो चाहते थे कि भारत में हिंदू और मुस्लिम एक हो जाए, हिंदू मुस्लिम एक होके भारत से अंग्रेजों को मार भगाए। इस कारणवश खिलाफत के साथ असहयोग को मिला दिया गया। अब देखिए इस आंदोलन के कार्यक्रम क्या रहे। कार्यक्रम में मतलब कि भाई इस आंदोलन को सफल बनाने के लिए क्या कुछ महात्मा गांधी ने लोगों से आग्रह किया और लोगों ने क्या कुछ किया। तो इस आंदोलन के प्रमुख कार्यक्रम में हम बताएंगे कि भाई जो आ, मतलब विद्यार्थी थे उन्होंने स्कूल और कॉलेज जाना बंद कर दिया, कॉलेजों का बहिष्कार किया, है ना। वकीलों ने वकालत करना बंद कर दिया, जो किसान थे उन्होंने खेती करना बंद कर दिया, मजदूर हड़ताल पे चले गए। एक डाटा के अनुसार उन्नीस सौ इक्कीस की बात करें तो तीन सौ छियानवे हड़तालें हुई थी, छः लाख श्रमिक इसमें शामिल हुए, लगा लीजिए आप, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा पैमाने पे ये इस अंग्रेज़ों का विरोध होने लग गया था। इसके अलावा बहुत सारे जो कुमाऊं के किसान थे उन्होंने जो अपने बेसिक अधिकारी है उनके सामान को ढोने से मना कर दिया। विदेशी वस्तुओं की होली जलाई गई, मतलब होली जलाना मतलब कि चौराहे पे एक साथ विदेशी वस्तुओं को इकट्ठा किया गया, उसमें आग लगा दिया गया, ठीक है। तो ये सब कार्यक्रम में आप लिख सकते हैं जिसके माध्यम से विद्रोह को सफल बनाने की कोशिश की गई। अब महात्मा गांधी ने बोला था कि भाई दो वर्ष तक ये आंदोलन चलेगा तो भारत हो जाएगा आज़ाद। लेकिन यहाँ पे हम देखते हैं कि चौरी चौरा एक जगह है, है ना, उत्तर प्रदेश गोरखपुर में है आई थिंक. तो यहाँ पे क्या होता है कि एक पुलिस स्टेशन में कुछ किसान आग लगा देते हैं और ये अग्निकांड होता है चौरी चौरा में, और इस अग्निकांड में कुल मिला के लगभग बाईस पुलिस वाले जो है वो मारे जाते हैं। तो महात्मा गांधी ने बोला था कि भाई आंदोलन में हिंसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, लेकिन हिंसा हुआ और इसी कारणवश महात्मा गांधी ने इस आंदोलन को वापस ले लिया। तो असहयोग आंदोलन को रद्द कर दिया गया, एक तरह से खत्म कर दिया गया उन्नीस सौ बाईस में, और हमारे को आज़ादी नहीं मिली।
तो असहयोग आंदोलन का जो टॉपिक है यहीं पे ख़त्म होता है और ये वीडियो भी यहीं पे ख़त्म होता है। मिलूंगा आप लोगों से अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।